जादूई हिरन एक मरतबा विशाल अपने गाओ की तरफ निकला लेकिन रास्ता भटकने की वजह से वो जंगल में फस चुका था सोचा कि अब मैं गहां से कैसे निकलू उतने में शेर आ गया और उससे कहने लगा मैं तुझे और तेरी हिरन को खा लूँगा विशाल ने कहा नहीं नहीं हमारे खाने से आपको कोई फैदा नहीं पहुचेगा मैं इससे भी बड़ा जानवर आपको लाकर दूँगा शेर ने कहा नहीं नहीं इसकी क्या गैरेंटी है कि तुम मुझे जानवर बड़ा लाकर दूँगे एक काम करो आपकी हिरन मेरे पास रखो और आप उट लाने पर आप इसे ले जा सकते हो बोलिए तुम्हें मन्जूर है शेर खान ने कहा ठीक है मन्जूर है और विशान अपने शेर की तरफ निकला और घर पर चला गया और भीवी से कहा मुझे जंगल में एक शेर ने मेरी हिरन को किटनेप कर लिया है वो कहता है कि उट लाकर दो और आपकी हिरन लेकर जाओ ये कैसे हो सकता है उसकी क्या गैरंडी अब तक तो वो हिरन खा चुका होगा तुम भी वैसी ही आगए वो हिरन हमारे लिए कितनी लखी है मुझे तो डर लग रहा है तुम कुछ करो और हिरन को कुछ न कुछ कैसा भी करके मेरे पास लाकर दो जाओ विशाल उट वाले की तरफ गया उट वाले ने उससे कहा ठीक है मैं आपको मेरा एक उट दे दूँगा लेकिन इसकी खिमत जादा है विशाल ने कहा ठीक है मैं आपको ऑनलाइन करता हूँ और विशाल वहां से निकल गया जाते जाते सोचने लगा कि मैं हिरन को भी और ओट को भी कुछ न कुछ दिमाख लगा कर बचाओंगा वो शेर की तरफ चला गया शेर ने कहा तू अकेला आया है कहा है ओट विशाल ने कहा वो रहा ओट देखो ओट की आखरी इच्छा थी कि वो पेट भर कर खाना खा ले इसलिए मैंने उसे खाना खाने की लिए पिछे छोड़कर आया हूँ आप देखिए बहुत बड़ा उट है मेरी हिरन कहा है नजर नहीं आ रही है शेर खान ने कहा तुम्हारी हिरन महफूज है आप पिलकुल टेंशन ना ले आपकी हिरन आपको मिल जाएंगी आप जबान के पक्के हो ले जाओ अपनी हिरन और खोशी खोशी जाना हूँ शेर बहुत खोश हो गया और उट की तरफ जाने लगा लेकिन जाली की वज़े से नहीं चापाया और कहां ये इनसान बहुत चालाख होते है इस इनसान ने मुझे तो धोका दिया धोका ऐसा दिया शेर को कि शेर बेहोश हो गया शेर को बड़ा सद्मा लग चुका था और विशाल अपना ओठ हिरन अपने घर की तरफ ले गया। चलो बच्चों हमें सब्क्राइब, लाइक, शेर जरूर कीजिए। हम फिर मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के साथ। गुड़ बाई!